हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Wipro के Q3 नतीजों के बारे में। फ्रेंड्स, कंपनी की तरफ से Q3 results का अनाउंसमेंट हो चुका है and undoubtedly numbers are very good, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। एंड स्टॉक सबसे बड़ी बात क्या है Wipro की, कंपनी की तरफ से इन्वेस्टर्स का ध्यान रखा गया है, डिक्लेयर्स डिविडेंड, कंपनी की तरफ से डिविडेंड का अनाउंसमेंट होता हुआ देखने को मिला है। एंड बहुत कुछ आपको यहाँ पे पता चलेगा क्या होंगे कल के टारगेट्स, इंपॉर्टेंट है कल किस प्रकार करता हुआ देखने को मिलेगा, क्या स्टॉक के अंदर एक बड़ी तेजी आपको आती हुई देखने को मिलेगी, तो वो सब कुछ बात इस वीडियो के अंदर करेंगे। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर यार सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो फ्रेंड देखिए, Wipro के नतीजों पे हम आ चुके हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे कंपनी के रेवेन्यू की, कंपनी ने कितना यहाँ पे ओवरऑल इनकम करी है। तो देखिए पिछले साल, सबसे पहले अगर हम पिछले साल की बात करते हैं 2020 की, तो देखिए कंपनी के जो ओवरऑल रेवेन्यू था, याद रखिएगा ये जो नंबर्स है वो आपको देखने को मिलेगा मिलियंस के अंदर है, ये आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा, जो नंबर्स है वो मिलियंस के अंदर है। तो यहाँ पर मिलियन में आपको डायरेक्ट बता दूंगा। तो देखिए सबसे बड़ी बात क्या है, कंपनी का ओवरऑल रेवेन्यू कितना था, देखिए वो था almost one lakh fifty six thousand seven hundred million का। यानी कंपनी का फ्रेंड जो आपको रेवेन्यू देखने को मिलेगा वो इस साल बहुत बढ़िया बढ़त आपको देखने को मिलेगी, जो करीबन दो लाख तीन हज़ार एक सौ छत्तीस मिलियन पे आपको रहता हुआ देखने को मिला है। यानी जो कंपनी ने पिछले साल करीबन एक लाख छप्पन हज़ार सात सौ मिलियन का यहाँ पे ओवरऑल रेवेन्यू कमाया था, वो बढ़ के आपको देखने को मिलेगा दो लाख तीन हज़ार एक सौ छत्तीस मिलियन पे आता हुआ देखने को मिला है। यानी कंपनी के रेवेन्यू में आपको साफ साफ देखने को मिलेगा वाई वाई एक बढ़त आती हुई देखने को मिली है। Plus Q on Q, Q on Q अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो पहले one lakh ninety six thousand six hundred seventy four million का कंपनी ने रेवेन्यू करा था, वो इस साल बढ़ के, आ, इस क्वार्टर में बढ़ के basically two lakh three thousand one hundred thirty six million. यानी कंपनी ने फ्रेंड्स अगर आप देखा जाए तो Y O Y plus Q on Q revenue के अंदर एक अच्छी खासी बढ़त आपको शो करी है। यानी कंपनी ने ओवरऑल रेवेन्यू फ्रंट पे काफ़ी बढ़िया किया है। Other operating income slash loss अगर आप देखेंगे तो ठीक है, इसमें ज़्यादा कोई बातचीत नहीं होनी चाहिए, बट इंपॉर्टेंट क्या है ओवरऑल अगर इनकम की बात करते हैं from the first and second, तो आपको साफ साफ देखने को मिलेगा जो one lakh sixty three thousand two hundred forty one million का कंपनी की तरफ से टोटल इनकम किया गया था पिछले साल, वो इस साल बढ़ के करीबन दो लाख सात हज़ार नौ सौ पंद्रह मिलियन पे आती हुई देखने को मिली है। इसका मतलब कंपनी ने वाई ओ वाई ओवरऑल उसकी जो इनकम है उसमें बढ़ोतरी आई है। प्लस क्यू ऑन क्यू अगर आप देखने जाएंगे तो जो करीबन दो लाख एक हज़ार सात सौ छत्तीस मिलियन का फ्रेंड्स कंपनी की तरफ से कारोबार किया गया था, वो बढ़ के दो लाख सात हज़ार नौ सौ पंद्रह मिलियन के आसपास आता हुआ देखने को मिला है। इसका मतलब साफ साफ यही है कि देखिए कंपनी की तरफ से Y O Y plus Q on Q दोनों में on the revenue front, on the income front काफ़ी बढ़िया बढ़त देखने को मिली है। और याद रखिएगा ऐसे IT major से हमेशा आपको ऐसे ही कह सकते हैं एक्सपेक्टेशंस रहती हुई देखने को मिलती है, तो ये अपने आप में बहुत बढ़िया बात है। अब अगली बात करते हैं फ्रेंड्स कंपनी के खर्चों के ऊपर, एक्सपेंस कितना आता हुआ देखने को मिला है। तो टोटल एक्सपेंस अगर आप देखेंगे तो वो तो हमेशा देखिए जो भी कंपनी आपको बढ़त करेगी, याद रखिएगा, जो भी कंपनी बढ़ती हुई देखने को मिलेगी तो उसकी खर्चे बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे एंड वही आपको देखने को मिलेगा जो करीबन एक लाख चौबीस हज़ार आठ सौ अड़तीस मिलियन का कंपनी का खर्च था वो बढ़ के एक लाख सत्तर हज़ार दो सौ पाँच मिलियन पे आता हुआ देखने को मिला है, जिसमें अगर आप देखेंगे तो काफ़ी कुछ आ जाता है, जैसे परचेज, स्टॉक एंड ट्रेड हो गया, इन्वेंट्रीज के अंदर change, finance cost, employee benefit expense जो आपको देखने को मिलता है, facility expense, travel, communication, marketing, brand building, तो ये सब में एक्सपेंस आपको आता हुआ देखने को मिलता है और वो भी दोस्तों यहाँ पे दोनों में आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला है। अब देखिए पीबीटी, पीबीटी यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स कैसा रहता हुआ देखने को मिला है, चलिए सबसे पहले इसके ऊपर डाल लेते हैं। तो देखिए पिछले साल जब कंपनी का पीबीटी निकल के आया था तो वो ऑलमोस्ट 38,504 मिलियन पे आता हुआ देखने को मिला था, यानी अगर आप देखेंगे तो इस साल जो रहता हुआ देखने को मिला है इसमें थोड़ी सी दिक्कत आई है। इस बार आपको देखने को मिलेगा thirty seven thousand seven hundred and eighty six million पे, यानी पिछले साल से अगर आप देखेंगे तो कंपनी की जो नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, अभी टैक्स की बात नहीं कर रहा हूँ, टैक्स बाद में बात करेंगे, वो जो है उसमें अगर आप देखेंगे तो आपको गिरावट आती हुई देखने को मिली है on the basis of Q on Q, माफ़ कीजिएगा on the basis of Y O Y. But यहाँ पे अगर आप क्यू ऑन क्यू में देखेंगे तो क्यू ऑन क्यू में दोस्तों कंपनी ने प्रॉफिट में अगर आप देखेंगे तो बढ़त आती हुई देखने को मिली है, thirty seven thousand seven hundred eighty six million के आसपास आता हुआ देखने को मिला है, जो पहले thirty seven thousand five hundred fifty sixty five million के आसपास था। यानी कंपनी का जो अगर आप देखेंगे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स है उसमें वाई ओ वाई में तो डाउनफॉल है, बट क्यू ऑन क्यू में अगर आप देखेंगे तो छोटी सी बढ़त है, बहुत बड़ी भी नहीं है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट है सालाना बेसिस पे। अब क्यों है, देखिए ये कंपनी की तरफ से बताया गया है, आगे बता दूंगा आपको। और अगर बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे जो है प्रॉफिट फॉर द पीरियड, सबसे इंपॉर्टेंट कंपनी का प्रॉफिट कितना रहता हुआ देखने को मिला है, तो देखिए प्रॉफिट जो पिछले साल 29,978 मिलियन पे था वो इस साल आपको कम होता हुआ देखने को मिला है और 29,723, यानी बेसिक अगर मैं बात करता हूँ तो एक छोटा सा डाउनफॉल आता हुआ देखने को मिला है। कंपनी का जो प्रॉफिट है मान के चलिए यहाँ पे ज़्यादा नहीं बट 200 मिलियन के आसपास कम होता हुआ देखने को मिला है, ज़्यादा नहीं कह सकते हैं। देखिए इसमें थोड़े बहुत क्या होता है, कभी कभार कंपनी एक्सपेंस कर देती है ज़्यादा जो यहाँ पे शो करना पड़ता है, उसके कारण अगर आप देखेंगे तो कंपनी का यहाँ पर दिक्कत आपको आता हुआ देखने को मिला है, बहुत कम है, बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात भी नहीं है, बट हाँ ये अच्छी बात भी नहीं है। तो अगर आप देखेंगे तो ओवरऑल क्या है कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो वाई ओ वाई बेसिस पे कम होता हुआ देखने को मिला है, और दो बहुत कम का, but Q on Q basis पे अगर आप देखेंगे तो बढ़त आई है, बट हाँ यहाँ पर भी ज़्यादा बढ़त नहीं है। ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो 400 मिलियन का कंपनी के प्रॉफिट में इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। एंड ठीक है, ज़्यादा कोई दिक्कत वाली बात एज सच मुझे दिखती नहीं है, because अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो बिजनेस है उसमें कभी कभार देखिए कंडीशंस वेराई कर जाती है, उसके कारण अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको नंबर्स ऐसे देखने को मिल रहे हैं। बट ज़्यादातर मेरे को ये सलाह मुझे लगता है कि ज़्यादातर आपको यहाँ पर कोई ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए, numbers are quite good, quite और जहाँ पे जैसे एक्सपेक्टेशंस थी उसके आसपास ही आपको आता हुआ देखने को मिला है। मार्जिन कम होने की देखिए बात थी जो थोड़ा कम होता हुआ देखने को मिला है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कंपनी का जो है इक्विटी शेयर का पेड अप, अब देख लेते हैं कितना आपको रहता हुआ देखने को मिला है।
तो देखिए जो कंपनी का ईपीएस रहता हुआ देखने को मिला है फ्रेंड्स, अगर आप देखेंगे तो वो जो था करीबन 5.17 का, वो बढ़ के करीबन 5.42 होता हुआ देखने को मिला है। और जो पिछले क्वार्टर में 5.35 का था वो इस बार 5.42 पर रहता हुआ देखने को मिला है। अब देखिए इसका मतलब क्या होता है, ईपीएस अगर किसी भी कंपनी का बढ़ रहा है यानी अर्निंग पर शेयर अगर कभी भी किसी कंपनी की बढ़ती हुई देखने को मिल रही है, इसका मतलब company is on good track. और वो ये भी आपको देखने को मिलेगा 5.21 जो तो पहले था वो आपको 5.43 पे आता हुआ देखने को मिला। बेसिक के बारे में बात करें तो, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे अगर आप देखेंगे जो 5.36 पे था वो 5.45 पे। तो नंबर्स का अगर ओवरऑल आपको मैं एक बात में कहूँ तो नंबर्स आर गुड. हाँ बहुत बढ़िया भी नहीं है, बट कह सकते हैं कि देखिए ख़राब इसको कोई नहीं कह सकता है। तो डेफिनेटली नंबर्स तो यहाँ पे आपको अच्छा आते हुए देखने को मिले। अब बात करते हैं फ्रेंड्स कंपनी की तरफ से डिविडेंड कितना पेश किया गया है। तो फ्रेंड्स देखिए कंपनी की तरफ से डिविडेंड अनाउंसमेंट किया गया है। डिविडेंड जो बेसिक है वो है इंटरिम डिविडेंड। तो आप डेफिनेटली देखिए आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा, बट इंटरिम डिविडेंड देने वाली कंपनीज काफ़ी कम होती है। तो देखिए यहाँ पर कंपनी की तरफ से इंटरिम डिविडेंड जो दिया गया है वो दिया गया है करीबन एक रुपये प्रति शेयर, जिसकी फेस वैल्यू दो रुपये की है, यानी आपको एक रुपये का मिलता हुआ देखने को मिलेगा इंटरिम डिविडेंड। और फ्रेंड्स कंपनी ने जो इंटरिम डिविडेंड की पेमेंट डेट रखी है वो रखी गई है फ्रेंड्स करीबन fifth of February and twenty fourth of January रखी गई है रिकॉर्ड डेट। तो चौबीस जनवरी तक यहाँ पे रिकॉर्ड डेट यहाँ पे रखी गई है और इंटरिम डिविडेंड का जो पेमेंट है वो पाँच फरवरी को आपके अकाउंट्स में होता हुआ देखने को मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे निकल के आते कि कल क्या करेगा, बढ़ेगा कि गिरेगा। तो फ्रेंड्स देखिए Wipro आज अगर आप देखेंगे तो पहले से ही ज़्यादा बढ़िया ट्रेड नहीं कर रहा था। एंड नंबर्स अगर आप देखेंगे तो सबसे पहली बात यह कि इंटरिम डिविडेंड की घोषणा की गई है और ये एक बहुत बढ़िया बात है। तो मुझे लगता है कि मार्केट डेफिनेटली कल काफ़ी पॉजिटिव नंबर्स को लेता हुआ नजर आएगा। बेसिकली देखिए गिरावट होने के चांसेस तो यहाँ पे काफ़ी कम नज़र आते हैं, बट अगर देखिए जिस प्रकार से देखिए आईटी कंपनीज का अगर ट्रैक रिकॉर्ड रहा है तो नंबर्स के बाद वो बहुत ज़्यादा देखिए वीकनेस शो करती है, बहुत ज़्यादा यानी उस दिन के लिए। लेकिन अगर Wipro के ट्रेंड के बारे में बात करें तो नंबर्स जब भी निकल गए थे तो उसके बाद स्टॉक काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करता है। हाँ, इस नंबर में एक दिक्कत आपको मैंने बता दी कि देखिए प्रॉफिट कंपनी का सालाना कम होता हुआ देखने को मिला है, बट बेसिस अगर बात करता हूँ तो देखिए कंपनी की तरफ से डिविडेंड की पे आउट की गई है, तो एक न्यूट्रल है, एक न्यूट्रल है, तो वो मुझे लगता है कि यहाँ पर पॉजिटिव ही बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो आपको सलाह यही रहेगी कि बिल्कुल बने रहिए। अगर कल बाय चांस डिप आ जाती है तो उसको बिल्कुल अक्यूमुलेट करना है, बाय करना है। बेसिकली मुझे लगता है कि कल सात सौ पंद्रह रुपये का पहला टारगेट आप मान के चल सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Thank you friends for watching this video.